हेलो फ्रेंस वेल्कम बैक टो मैं चैनल मैं वरेजनी और कैसे हैं आप सब लोग उमीद करते हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज मैं आप लोग के साथ सेर कर रहे हूं मसाला निम्बू पानी और यह बहुत ही बड़िया सा टेस्ट आएगा तो चलिए बनाना अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो नए है वो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए सब्सक्राइब करना बल्कुल फ्री है कि कोई भी पैसे नहीं लगते हैं और अब हम इसमें डालेंगे आधा चमच भुना ग्लास में डाल देंगे और वीडियो देखी रहे तो एक लाइक भी कर दीजिए और प्लीज वीडियो को पूरा देखे मेरा सपोर्ड कीजिए तो हम इसमें डाल रहे हैं नमक साधा नमक है तो हम इसको दोनों ग्लास में डाल देंगे और मेरी वीडियो बिलकुल भी नहीं कि यहां नहीं आते हैं क्या मेरी विडियो अच्छी में घुटी तो हमने इसमें डाला है पुदीना की पत्तीे और इसको मैंने पीस लिया है और अब इसको हम मिक्स करिए और दोनकी गलास में और प्लीज मुझे कॉमेंट करके बताईए कि मेरी वीडियो अच्छी नहीं होती है इसलिए मेरे पर व्यूज नहीं आते हैं या और भी कोई दिक्कत है तो प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताईएगा तो हमने इसमें डाला है आधा लेमेंड जूस तो आधा आधा हम दोनों गलास में डाल देंगे और इस तरीके से हम नीमबू पानी बना के पीएंगे तो आपको एकदम यह तरू ताज़ा कर देगा बहुत ही बड़ी हाँ सा टेस्ट है इसका तो अब इसको भी हम चमच से मिक्स कर लेंगे और गर्मियों के मौसम में ठंड़ ठंड़ नीमबू पानी मिल जाए तो वह क्या बात है मज़ा ही आ जाता है एकदम ठंड़ ठंड़ सा बहुत ही अच्छा लगता है और अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से आइस क्यूब और जब ही आप धूप से आए हो तो इस तरीके से फटा फट से जीरा वाला नीमबू पानी बनाके मसाले दारा पीजिए बहुत ही मजाएगा तो हमने इसमें डाला है आइस क्यूब आइस क्यूब हम दोनों ग्लास में डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक तूप उदिनी की पत्ती और प्लीज वीडियो के स्लाइसेस लगा दिये हैं यह देखे इस तरीके से और हम इसमें डालेंगे पुदिनी की पत्ती तोड़के तो यह लीजिए हमारा जीरा वाला मसाले दार नीमबू पानी बनके दयार एकदम ठंडा ठंडा सा और यह बहुत ही बढ़ियां सा है आप इसको पीजिए बहु बहुत ही मज़ा आएगा तो कैसे लगा आप मेरे वीडियो यह आप लोग कॉमेंट करके जरूर बताइएगा और देखे रहे हैं वीडियो ते लाइक कर दीजिए चनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो मिलते नेक्स्ट वीडियो के साथ तक लिए बाई बाई